हेलो अभीवन वेल्कम टू मैं चैनल कोट सोरी वित माइक तो आज उपने स्लाइडिंग विंडो के प्लेलिस का वीडियो नंबर 18 करने जा रहे हैं ठीक है मेडियम मांग्ड है काफी इजी क्वेश्चन है क्लासिक टेंपलेट से बने हैं स्लाइडिंग विंडो के जो कलर पर इंटीजर दे रखा है इंटीजर दे रखा और के इस इकली टू दे रखा है आप रटो ठीक है रिटन दानुमबर ओव सबरेज वेर दी माक्सिमम एलेमेंट ऑफ नम्स अपियर्स अट लीस्ट के टाइम इन डाट सबरे मतलब आपको उन सबरेज का काउंट बताना है जिस इसमें इस पूरे अरे का जो मैक्सिमम एलेमेंट जो भी होगा कौन है यहां पर तो थ्री है वो कम से कम के टाइम्स तो आना चाहिए ठीक है यहां तक क्लिर है तो देखो यहां पर आंसर 3 क्यों है इस एक्जांपल में क्योंकि देखो हमारे पर ऐसे 6 सबरे हैं जिसमें पह हाँ पर देखे लो एक माइश लिए रहा वन ंथरी इसमें गर्रमिक्स वर्मेट टू टाइम्स कम से कम टू ना चाहिए एक और देख लो टू 3233 इसमें देखो मैक्सिम इलमेंट 3 बराया है है ना अटलीस के टाइम से आना चाहिए मतब उससे जदा भी हो सकता है ठीक है और देखो 323 3233 इसके बाद 233 और 33 टोटल देखो छे सबर यह ऐसे हैं जिसमें जो मैक्सिम इलमेंट है वो कम से कम क्लासिक विंडो से हम इसको बना लेंगे यह मेरा पहला आप्रोच उसके बाद हम लोग सेकेंड अप्रोच पर आएंगे तो क्लासिक इंड में क्या करते हैं आई यहां पर होता था यह यह आपर होता था ठीक है अब मुझे यहीं करना न None झीमाले ना है कि जिन ने सब जिस्क में में मेमें अध्य चैंव सो तो कौन निकालना पड़ेहगा ठीक है अभी जे तो यह लिख लेते हैं कि count of maximum elements कितना है अभी तो zero है क्योंकि जे किसको point कर रहा है one को point कर रहा है तो जे आगे बढ़ेगा यहाँ पर देखो जे जो है अब maximum element को point कर रहा है यह मेरा maximum element है ना तो मैंने maximum element का count देखो बढ़ा दिया अब भी वह दो के से छोटा है के से इक्वल यह तो के से बढ़ा होना चाहिए तो जे अभी भी आगे जाएगा क्या यह maximum element है नहीं तो जे अभी भी आगे जाएगा क्या यह maximum element है येस तो मैंने maximum account बढ़ा दिया दो मिल गया तो देखो अभी देखो काउंट जो है वह greater than equal to k है ना के बराबर आ चुका है तो अब एक चीज़ ध्यान दो बहुत important पार्ट है सबसे जरूरी बात यहीं पर ध्यान देना अभी देखो यह इसका मतलब पता क्या हुआ कि आई से जे तक का जो सब अरे है उसमें अगर आप ध्यान दोगे तो count of maximum element is equal to 2 है आपको दिख रहा है clear cut ठीक है अब एक बात बताओ मुझे अगर इसका मतलब क्या हुआ कि यहां से यहां तक के सब अरे में दो बार maximum element आ चुका है तो obvious सी बात है यहां से यहां तक के सब अरे में भी 2 या 2 से अधिक बार तो आएगा ही आएगा क्योंकि जब इतने पार्ट में जब maximum element दो बार आया है तो इसी को थोड़ा बढ़ा कर दोगे तो maximum element अभी भी 2 या 2 से अधिक बार आएगा बट जो maximum element था जिनका count मैंने 2 रखा था वो तो है ना अभी भी present है तो maximum element का count 2 या 2 से अधिक होगा ठीक है तो आपने नोटिस करो हमें कौन-कौन से सबरे मिल चुके हैं देखो ध्यान देना 1,3,2,3 जे पर खतम होने व बट इतन ये 2,3 तो आ जाएगा ना उस सबरे में ये 3 और ये 3 तो आई जाएगा उस सबरे में तो वो भी मेरा वैलेट सबरे होगा देखो 1,3,2,3 तो लिखी दिया क्योंकि ये तो वैलेट था उसके बाद आगे और भी elements है तो ये भी एक वैलेट सबरे है मेरा तो आपने मैंने यहाँ पर नोटिस किया जैसे यहाँ पर जब था और मैंने नोटिस पता मुझे समझ में आ गया कि अच्छा काउंट मैक्स ग्रिटे दन इकल टू के है तो कितने इंड बन सकते हैं इस सबरे के एक इंडिंग यहाँ हो सकता है तो यह सबरे मिला मुझे और आगे और पर भी सबरे मेरा इंड हो सकता है क्योंकि उस सबरे में यह और यह प्रेजेंट होंगे तो मेरा एनिवेज काउंट ओफ मैक्स ग्रेटे दन इकल टू हो गई होगा तो देखो एक यहाँ पर इंड हुआ ठीक है तो जहां पर खड़ा है वहां से लेकर आगे तक जितने भी से वहां पर इंड हो सकता है हमारा सबरे और वह वैलिट सबरे होगा क्योंकि काउंट मैक्स ग्रेटर इंकल टू तो हो गई होगा क्योंकि उन सबरे में यह और यह तो आएगा ही आएगा राइट में समझ में आ रहा होगा आपको यहां पर तो यहां पर मैंने क्या काउंट देखो ध्यान देना रेजल्ट में अकाउंट किया जे और जे प्लस वन अगर और भी तू तो एक और सबरे मिल जाता देखो 13233 ये वे वैलेट सबरे क्योंकि तो ये त्री या रहा है तो मतलब से लेकर इंड तक जितने भी ऐलेमेंट्स है उतने सबरे मिल झायंगे मुझको सो कितने देखो यहांपर दो एलमेंट कैसी निकालो गई इस पूरे साइज कितना है दिको तो पांच है पांच में से ज माइनेंस कर दो एन माइनस जब करो तो कितना देगा फाइव माइनस थ्री डाट इस टू यानिकि टू ऐसे इंड है सबरे का इंड मैं ले सकता हूं एक यह देखरो आई से जे हो गया और एक यह आई से जे हो गया इन दो यह दोनों वैलेट सब रहे हैं ठीक है क्योंकि इन में गैरेंटीड ह एक सबरे में यह और यह प्रेजेंट है तो मैंने अपने रेजल्ट में एन माइनस जे को एड कर दिया यहां लिए अगर आई को मैं आगे बढ़ाता हूं ठीक है ? I को मैने आगे बढ़ाया तो I को जब मैने आगे बढ़ाया तो याद करो ये थोड़ी ला maximum element था मेरा तो maximum element का count अभी भी 2 ही है देखो और सही बात है इस पूरे सबरे में देखो I से J में maximal element अभी 2 है दो बार आया है मेरा 3 3 मेरा maximum element है ठीक है तो देखो अभी भी मुझे फिर से दो सबरे मिल गया जिसका स्टार्टिंग ये वाला आई है थ्री टू थ्री एक तो ये सबरे मिल गया आई से जे तक का फिर जे से आगे और भी जितने अब मेरा मैक्सिमम एक घट गया क्योंकि यहां पर आई जब था यहां पर तो ओव्य से बता है यहां पर श्रिफट करोगे तो मैक्सिममिल का काउंट मेंने कम करना पड़ेगा अब देखो मैक्सिमल का बात है हमें हमें । मैक्सले में तो इस सबरे में केतने मैक्शिमिलमेंट है इस सबरे में 2 मैक्सिमेड में ठीक है, तीन और तीन, तो अब देखो ध्यान देना, यहाँ पर मैं फिर से रिजल्ट में एड़ कर सकता हूँ, है न, N-J एड़ कर सकता हूँ, देखो, N कितना है, 5 है, J कितना है, 4 है, 5-4, 1, तो मैंने 1 एड़ किया, और वो कौन है सबर है, वो ध्यान दो, 2, 3, 3, है न, वो आगे और भी elements होता, माल लेते हैं, यहाँ पर और भी elements होता, 5 होता माल लेते हैं, तो यह सबरे भी valid होता, 2, 3, 3, 5, क्योंकि इसमें मैक्सिमल मुझा count देखो, 3 है, sorry, 2 है, है न, क्योंकि उस सबरे में यह और यह तो आएगा, है न, ठीक है, तो अभी खैर J यहाँ पर है, तो एक ही सबरे मुझे मिल सकता है, है न, आई से J तक का, तो मेरा N-J का value 1 आया, तो मैंने 1 अट कर दिया, ठीक है, अब since count अभी greater than equal to k होता है, तो आई को मैं बोलूँगा, देखते हैं भाई, और कितना बढ़ सकते हैं, तो आई आगे बढ़ेगा, ठीक है, क्या अभी भी count greater than equal to k है, यह सभी भी k है, यह भी वैलिट सबरे है, ठीक है, तो फिर से हम N-J add कर देंगे, 1, है न, क्यूं, क्यूंकि तो यह मेरा एक वैलिट सबरे निकलाया, और फिर से मैं बता रहा हूँ, अगर माल लेते हैं, एक्स्ट्राल में यहां 5 होता, तो यह भी वैलिट सबर बनता, और 335 बनता, है न, यहां पर है नहीं, तो सिर्फ 1 एक करेंगे, तो मैंने 1 एक कर दिया, और वो सबरे कौन है, 3,3, यहां था clear है, फिर से आई आगे बढ़ेगा, यहां पर आया, और लेकिन ध्यान दो, आई जब आगे बढ़ेगा, यहां पर अभी आई है, आगे मैक्स अभी वन हो चुका है, तो आगे बढ़ेगा, यहां पर यहां पर आया था, तो आपको रियलाइज हुआ कि काउंट आफ मैक्स जो है, वो ग्रेटर दन इकल टू के हो चुका है, मतलब यह मेरा वैलिट सबरे मुझे एक तो मिल चुका है, ठीक है, यह मेरा वैलिट है, तो वन थ्री टू थ्री यह रहा है यहां पर, वड़ आप खुछ सोचो ना, यह इतने सबरे में, अगर दो सब वैलिट मतलब यह के इस इकल टू टू मैक्स एलमेंट्स है, एक यह, दो, एक यह, है ना, दो मैक्स एलमेंट्स है, तो अव्यस यह बात है, आगे का भी मैक्स एलमेंट्स तो आएंगे, है ना, तो ग्रेटर दन इकल टू हो जाएगा, मैक्स एलमेंट्स जैसे वन थ्री टू थ्री थ्री यह, तो यह भी मेरे एक वैलिट सबरे है, ठीक है, तो उस केस में इसका मतलब क्या हुआ, कि जे से लेकर इंड तक में, जितने भी इंड है, है ना, वो सारे वैलिट सबरे बनाएंगे मेरे, जैसे आई से जे मेरा एक वैलिट सबरे मिला था ये वाला, जीरो से लेकर थ्री तक, उसके बाद ये भी वैलिट सबरे है, जीरो से लेकर थ्री तक एक वैलिट सबरे था, जीरो से लेकर फोर तक एक वैलिट सबरे था, आगे और भी elements आता मालने थे 5 बता उसले का 5 तक भी एक साबरे होता क्यों क्योंकि उस सबरे में यह दोनों maximum element present था यह वाला और यह वाला ठीक है present है उसमें तो इसलिए देखो हम और उसको अड कैसे कर रहे हैं यह यह वाला ending सबरे के ends को एन माइनस जे करके आड कर रहे हैं है कि हाँ एन माइनस जे मेरे टोटल वालिट सबरेस का काउंट होगा ठीक है यहां तक क्लियर है ओके तो इस जल्दी से कोड करते हैं पहले देख लो टाइम कॉंपरेटी क्या है ताइम कुछ नहीं है नॉर्मल सा सबसे पहले अपरोच वन से देख लेते हैं मैंसे निकाल के रख लो तो मैंने आप फॉर लुग निके भी मैक्सिमल में निकाल सकते हैं इंट इस इकल टू नम्स डॉट साइज इंट आई इस इकल टू जीरो इंट जे इस इकल टू जीरो च्लासिक स्लाइडिंग विंडू लिख रहे हैं बस है ना लॉंग लॉंग रिजल्ट ले लेते हैं उसमें जीरो अभी डाल देते हैं इंट हमारे मैक्स का कॉंट कितना है वह मैं इस वैरिबल में स्टोर करूंगा वाइल जाए जब दन एंट हमेशा की तरह स्ल करता रहूंगा कि अगर count of max जब तक greater than equal to k है है ना तो मैं result में plus is equal to n minus j add करता रहूंगा यह मैंने आपको example से भी दिखाया n minus j का मतलब क्या है ठीक है if nums of i अब i को आगे बढ़ने से पहले check कर लो कि क्या max of element चला जाएगा मेरे window से अगर चला जाएगा तो count of max को minus minus कर दो ठीक है अब यहाँ पर i plus plus कर दो तो यह while loop क्या ensure कर रहा है कि मैं सारे सबर इसको count कर रहा हूं सारे सबर इसको और i को shift भी कर रहा है मेरा left side से window shrink करता चला जा रहा है और यह तो बढ़ता ही रहेगा यह तो हमेशा बढ़ता रहता है लास में return क्या करना है result करना है ठीक है सब्मिट करके देखते हैं अब हम लोग आ जाते हैं अपने अप्रोच नंबर टू पर तो चलो अप्रोच टू देखते हैं अप्रोच टू में हम विदाउट स्लाइडिंग विंडो इसको बनाएंगे और काफी सिंपल सा अप्रोच है यह भी ठीक है बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा यार लीट कोड का जो कोड होता है ना जो ऑफिशल सलुशन का अगर आप कोड देखो गए तो बहुत कंफ्यूजिंग होता इंडेस्टैंड की लिखते कौन है उसको ठीक हम लोग बहुत सिंपल तरीक से समझ देंग और ब इंडेस्टैंट अभी माल थी सब्सक्राइड मान यहां पर खड़व आप और अभी आ जीनकर धेथा एक एक है जैकनर पर रहा हैं लीट किनने लिखotomाट कहूंट का एक्सियुल के ब्लेके यहें मायच्छी है और मैं रिछ देल दिखल ज किसमेंगे मासिम movement में 26 eder मतलब greater than equal to k maximum मुझे दिख चुक है ठीक है अब देखो अभी आप यहां पर देना ठीक है तो अब देखो यह तो एक maximum हो गया हमें कम से कम 2 maximum चाहिए ना तो left side में देखेगा कि कौन है वो बंदा जो मेरे साथ मिलके 2 maximum element बना दे तो last time एक तो यहां दिखा था मुझे ठीक है तो मतलब यह वाला part तो चाहिए होगा हमें अपने सबरे में सबरे को वैलेट बोलने के लिए है ना मतलब मैं बोल रहा हूं कि index number one और index number three तो होना ही होना चाहिए एक वैलेट सबरे बनाने के लिए क्योंकि इस इंडेक्स नंबर one से लेकर three तक में मेरे पास दो maximum element है ठीक है तो index number one से लेकर three तक में कौन-कौन elements आ गए index number one element index number two element और index number three element तो मैं element भी लिख देता हूं है यहां पर कौन-कौन है three है two है three है है ना अब एक चीज़ और ध्यान दो अगर आप पीछे भी जाओगे यहां पर तो index number zero से भी अगर आप लोगे यहां तक का सबरे तो वह भी तो वैलेट होगा क्योंकि उसमें यह और यह तो प्रेजंट है है ना दिमाग यहां पर भी वही चीज़ लगा रहा है जो यहां स्लाइडी विंडो में लगा था बट यहां पर हम क्या देख रहे हैं पीछे साइड में देख ले रहे कि और भी कि elements है और वोवी मिलके सबर ही बनाइगा मैं बोल रहा हूं एक और मुझे दिख रहा है दो कौन है वह सबरे एक तो यह दिख गया मुझे एक और सबरे मुझे देख रहा है देखो इंडेक्सहमर एलमेंट है 1323 यह भी मेरा वैलेट सबर रहे हैं यह भी मेरा एक वैलेट सबर है क्योंकि इन में से देखो मैक्सी का काउंट ग्रेट अनिकल टू के तो मुझे दो वैलेट सबर मिल गए अब आपने चीज नोटिस किया आपने क्या किया अप जब आप यहां पर थे तो आपने मैंने मैं लास्ट न मैंने कहां देखा था 3 तुछ अ काउंट मेरा कॉणल जो है वह कम से कम के के बराबर हो हुघ है तो मैंने लास्ट यहां देखा इंडेक्स नंबर 1 पर देखाता तो इंडेक्स नंबर 1 से पोलूँगा कि भाई इंडेक्स तू ये माल लेते हैं मैं इसे पुछूँगा कि भाई एक बात बता तू कितने और elements को ला सकता है सबरे बनाने के लिए तो बुलेगा एक तो मैं आ सकता हूँ खुद याने कि 1,2,3 एक ये बना सकता हूँ सबरे इंडेक्स नंबर 1, इंडेक्स नंबर 2, इंडेक्स नंबर 3 और I बुलेगा कि मेरे पीछे और भी elements हैं उनको भी लेकर मैं एक सबरे बना सकता हूँ 0,1,2,3 तो ये दो सबरे बन सकता है तो अब्वेस सी बात है I की जो value है I का index कितना है 1 है मतलब ये 0 से लेकर 1 तक के सारे elements को लेकर ये सबरे बना सकता है 0,1,2,3,1,2,3 ये सबरे बन सकता है दो सबरे बन सकता है तो simple सी बात है I प्लस 1 करोगे तो आपको direct count मिल दागा कि कितने valid subaries बन सकते है तो देखो इसी दिमाग के साथ हम इस problem को solve कर सकते है है ना इन्ट्यूशन ये था हमारा कि I last time हमने कहां देखा था maximum element को ठीक है तो मैं इनको erase करता हूँ ताकि दुबारा हम इसको रंग करके समच सके है अब देखो मैं फिर से रिपीट करता हूँ जैसे मैं यहां पर आया मैंने देखा लास्ट टाइम आई इस इंडेक्स पर आया था लास्ट टाइम मैं इस इंडेक्स पर आया था और यह इतना जो सबर है इसमें जो काउंट है वह greater than equal to k मतलब यह valid सबर है मेरा तो लास्ट टाइम मुझे इंडेक्स नमर आये इस इकल टू वन पर दिखा था मतलब यह भी तो वैलेट सबर होगा यहां से लेकर यहां तक जीरो से लेकर थ्री तक क्यूंकि इसमें भी तो इंडेस नमर वन इंडेस नमर थ्री शामिल प्रेजंट है ठीक है तो दो सबर इस मिल गया ओके बढ़िया अब मैं यहां पर आता हूं आगे क्या यह maximum के बराब है यहां पर अभी देखो ध्यान देना maximum हमें कितने देख चुकी है हमें maximum तीन देख चुके हैं तो अब मैं देखो पूछूंगा कि अब मुझे देखो यह तो बंदा अकेला है इसको कम से कम कितने और चाहिए maximum element एक और चाहिए क्योंकि वह threshold मेरा k is equal to 2 है ना तो मतलब कम स यहां पर आया तो इतना सबरे तो चाहिए होगा इसको ठीक है मतलब मुझे वायर बनाने के लिए कम से कम इतना तो चाहिए और भी मिलना तो बढ़िया है मतलब एतना चाहिए होगा तो मुझे एक सबरे मिल गया index number 3 से लेकर index number 4 तक एक ये सबरे मिला मुझे ये index लिखा वाटेकर ये indices है index 3 से index 4 तक ऐब देखो last मुझे index यहाँ दिखाता था तो अब्वेस सी बात है अगर मैं इस सब्रे, अगर इस सब्रे को लूं देखो इसको, इसमें भी इंडेक्स नबर 3 और इंडेक्स नमर 4 प्रेजन्ट है। है तो वो भी से वालेंट सबर को टू एक किसमें माजिम सबर एक tuh सबरे को सकता हूँ तो फिर से वही दिमनों लाएंगे मैं यहाँ पर था मेरे देखा क्थ है रास्ट वालिद मुझे मैक्समल मेंट किसको लेना चाहिए कि कम से कम K is equal to two maximum हो जाएं तो वो इंडेक्स three में मिला मुझे तो उसके साथ पेरिंग कर लिया मतलब मुझे कम से कम इतना बड़ा सबरे तो चाहिए होगा ठीक है इंडेक्स किया है इस इकल टू ठीक है तो मुझे कितने सबरे मिल जाएंगे इस ठीप से स्टार्ट होने वाला एक सबरे मिलेगा यहां से सबरे यहां से इक है तो टोटल आई प्लस वन डाट इस चार सबरेज मुझ जाएंगे मुझे चार मैंने को दिखाए भी कौन-कौन थे हो क्योंकि उन इन सारे सबरेज में यह वाला सबरे सबसे पहला तो यह सबरेता न यह वाला उसमें इंडेक्स 3 और इंडेक्स 4 प्रेजंट है फिर यह सबर था तभी दो एलमेंट तो गैरेंटीड हो जाएंगे तो आई प्लस वन यहनिकी 3 प्लस डाट इस 4 ऐसे 4 पॉसिबल स्टार्टिंग पॉइंट बन सकते मेरे सबरेज के तो तो टोटल कितना हो गया स्टार्टिंग में याद है दो एक निकाला था मैंने अभी चार निकाला टू प्लस फॉर एट इस 6 हो गया ठीक है काफी इंट्रेस्टिंग और काफी मुझे अच्छा सलुशन लगाई है एक और एक्जांपल पर ड्राइब रन मारते हैं आपका कहानी उधर ही खतम हो जाएगा अब देखो इसको इस एजांपल को ट्राइरं करते हैं यहां से और मैंने महारे सरी तक रट टूजेंश तक और लोमजे मैस्सेलमन दिखा यह कोई बात दी है यहां पर आ गए by Solutions दिखा इंडेक्स नमबर वन पर तो मैं यहां पर इंडेक्स नमबर वन लिख देता हूं ठीक है कि मुझे एक मैक्स मेल मिला अभी ओके तो बट मुझे के जिकल टू वैली थ्री एना तो कम से कम मुझे तीन यह तो तीन से अधिक मैक्स नमें चाहिए होंगे ठीक है आई मेरा इंडेक्स नमबर 4 है ठीक है तो मुझे मिल गया कितना मैक्सिमल मेंट के जिकल टू त्री मैक्सिमल मेंट मिल गया हिसका मतब क्या हूआ कि भाई मुझे एक वाृद साबरे अचुम्हे तीन मैक्सिमल मेंट देख चुक है दिख ऑ तो याद्करमेन आंक ऑ पर क्या बोला थ था सच अधाट उससा बरे में टोटल 3 नहीं यह नहीं है क्यों तो इसमें सिर्फ दो ही मैक्स माख्वाल में था फैसंट लॉश्टा इन यहां दिखा था यह ङए लास्ट इदा था आन तो यह मेरा वैलेट से बढ़िए ठीक है तो मुझे यहां पर दिखाता अभी यह इंडेक्स पर फोर पर तो मैं एक बना लूँगा एक इन्डीसिज नाम का एक और बना लूँगा इंडेस 012 तो यह सारे क्या है यह सारे मेरा इंडेक्स है जहां-चाहां मैंक्स मुझे मिला था तो देखो अभी जैसे मुझे टीन जगह मुझे मैक्सिमल्मेंट मिल चुके हैं क्योंकि तीन इन्डीसा यहां पर ठीक है और K की वैल्यू 3 ती तो मतलब अभी मुझे मैक्सिमल्मेंट का काउंट मिल चुका है जो कि greater than or equal to K है तो अब धियान दो मुझे यहां पर इंडेक्स नमबर फोर पर दिखाता न इस index 4 से लेकर मैं किस 3 तक जाऊं इस 3 तक जाऊं या फिर ये वाले 3 तक जाऊं जो मेरा index number 1 पर है अब वेसी बात है मैं index number 1 वाले 3 तक जाऊंगा तभी तो मुझे इस सब अरे मेदे को ध्यान दो 3 maximum element मिलेंगे मुझे है ना तो मैं धूनना क्या चाहरा हूं मैं वह लास्ट इंडेक्स धूनना चाहरा हूं जहां पर maximum element आया था और टोटल यहां से इस आई तक में maximum 3 elements के elements होने चाहिए के elements कम से कम होने चाहिए maximum ठीक है तो मैं क्या करूंगा देखो अभी मुझे जैस 4 में दिखा था तो मैं कुछ नहीं से index number i तक का अगर आप सबरे देखोगे तो इसमें maximum element तीन बर आया होगा ठीक है और देखो मैंने इसका जो भी size रहा होगा है वो मैंने निकाल लिया size is equal to कितना है 3 है ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि मुझे 3 बार maximum element दिखा है ठीक है बट मुझे क्या करना है last उस maximum element के index को पकड़ना है जो इस 4 वाले मतलब अभी just मुझे जो दिखा index number i उसके साथ मिलके वो सबरे बना सके जिसमें maximum element 3 बार आया हो ठीक है क्योंकि k is equal to 3 है मेरा तो total size कित index मिल दाएगा यह वाला index मिल दो 3-30 हुआ size मैंस के कितना हो गया 0 तो 0 ते जाओंगा इसका मतलब क्या हुआ दो इतना तीन मुझे मिल दाएंगे maximum element index number one index number three index number four तो इसका मतलब क्या हुआ कि last मुझे यह index पकड़ना चाहिए ठीक है यह मेरा last index होना चाहिए ताकि यह valid सबरे होगा ठीक है तो इसको मैं क्या लिख दूँ last index क्या निकल क्या है मेरा यह array का नाम क्या है indices और इसका size minus k है ना size minus k से क्या हुआ मुझे यह last index मिल गया क्या था यह one था इसका value ठीक है और मुझे simply result कैसे calculate करना था result plus is equal to लियात करो last index जहां पर था उसमें plus one कर दो क्योंकि valid सबरे क्या क्या हो सकता देखो valid सबरे हो सकता है यह वाला valid सबरे यह भी हो सकता है तो दो सबरे मिल गया ना तो last time मुझे three यहां दिखा था ठीक है तो i जो भी index है index one है ना तो one plus one that is two sub-rays मिलेगा मुझे valid क्योंकि उन two sub-rays में यह भी include हो रहा होगा यह भी include हो रहा होगा यह वाले सबरे में फिर यह वाले सबरे में भी यह included है यह included है ठीक है तो आपको यह पस यह करना लास्ट आई जहां पर भी था उसमें plus one करके आपको रिजल निकालना ठीक है अब यह और आगे बढ़ते हैं और clarity आ जाएगी इसको erase कर देता हूं थोड़ा अब देखो अभी मेरा i यहां पर आया क्या यह maximum के बराबर नहीं यह maximum के बराबर नहीं बट अगर आप ध्यान दो भले यह maximum के बराबर नहीं है बट अभी आपको कितने count दिख चुके है maximum element के तीन काउंट दीख चुके यहां पर साइज देखो ठीक है तीन काउंट दीख चुके ना मतलब अभी हम लोग सबरे वाले केस में चल रहे हैं यह रहा तीन हमें मैक्सिल में दीख चुके ठीक है तो क्या वह तो इस टू को भी आप इंक्लूट कर सकते हैं जितने भी पहले सकते हो न, फिर से हम वही करेंगेमे देखो ध्यान दू यहां पर मुझे लास्ट कॉंसा थ्री लेना चाहिए कि इसको लेना चाहिए नहीं इसमें एक कि मैक्सिमल्टे सलम पांध क्र क्या इस हो मगी क्या इस इसको इसका size नहीं है total maximum थीन थे तो 3 मैंने के किया तो क्या मिला 3-3 that is 0 मतलब मुझे 1 वाले index को पकड़ना चाहिए यह इस 3 को पकड़ना चाहिए तब ही मुझे वैलिड एक सबरे मिलेगा थो कौन-कौन सबरे निकल कर आएगा देखो तो से एक तो ये वाला यहां से लेकर आई तक का ठीक है और एक यह वाला है यहां से लेकर आई तक का क्यूंकि इस दोनों साहबरे में यह तीनों वन आ रहा है तो यह भी से लिए घृड़ से मैंने वह किया लास्ट आई मुझे कहाँ दीका इंडेक्संबर 1 पर दिखा न तो अब फिर अब मेरा यहां पर आपर इस लिमें कर इंब्लेट कर देना होगा मैं यहां पर डाल देतों 10 o कौन से इंडरेक्जर सिंपध्र सिपस्थ अब मैं फिर इससे पुछूँ किया किसके साथ आना पसंद करेंगा इसके साथ दो ओंच साथ ऊठालं माक्सिमलन प्रेजट है तो कि States मेरे कितना है मेरी कि यह explicit है क्योंकि इसमें यह यह ठ्रीually ठ्री प्रेजंट यह 10575件 है वह ठाहिग्शन है और वह जबंट खाल झाल सकतो यहां पर यहां पर आपको अभी सिक इतने है टोट एंदरी में चैय को सिखो जो घंडेक्स वाले को कम से कम तो लेना चाहिए हैना मतलब यह वाले इसके साथ तभी तो यह इसके साथ मिलके बनाया डिन झसमफ थी मिला और और offense मद 3 से पहले वाले सिको को भी इंख्लूड कर सकते हूं मिला तो लास्ट अंटेक्स तो हमें इसमें करना क्या है हमें सारे इंडीस को स्टोर करके रखना है जैसे जैसे इंडेक्स मिलते जा रहे हैं उस इंडेक्स को मैं स्टोर करते जाओंगा जहां मुझे अगर मेरा मैं का काउंट के हैं मतलब मुझे टाइमस मैं दिख चुका है तो मुझे बस क्या करना कितने पॉसिबल सबरेश हम बना सकते वहीं निकालना थीक और वह कैसे निकाल सकतो देखो अभी मुझे के यहां पर दिखा है मुझे एहां पर दिखा तो थेकल कम तरहीं हो गाहिए हूंगे न करने थी क्वह उसी होगा मैश्मयों में स्टो वर गयाँ तो इससे वन पर कॉन सैंस थे जर्दियोगत मुझे यह क्सर्दा आ इस इंडिक क्वाले हुग cm मेंच करने के लिए यहां पर यहां पर यहां पर मुझद hoch तकि यहां पर 4 ya tax making मुझछ उन्सन्पर 3 2006 मिल जए और इंडेक्स मेर थ्री इंपर अगर हैं हम लोग है तो टोटल कितने साब भिर बन सकता है इंडेक्स रहे से लेकर 6 तक इंडेक्स रही तो से ट्रिकी था बड़ बहुत ही अच्छा सलुशन ही है तो चलो इसको भी कोड करते हैं और इसको फिनिश करते हैं टाइम कॉम्पिस्टिटी क्या है एक बार रिविजिट कर रहा है और स्पेस कॉम्पिस्टिटी ओफ एन है क्योंकि हमने यहां पर इंडीस को स्टोर करने के एक और हमें एक स्टास ले रहे थे वेक्टर उफ इंडीस कहां कहां पर मुझे मैक्स दिखा थीक है तो वह मैं इसके स्टोर क्राइव लिए अब स्टार्ट करते हैं फॉर इंट इंट इक लेस दन एड एन प्लस प्लस हर एक पास जाएंगे यह चेक्ट कर लेंगे कि अगर नमस ओफ आई मेरा मैक्स ओफ एलेमेंट की मैक्स एलेमेंट की बराबर है तो अब वेसी बात है मैं क्या करूँगा मैक्स इंडीस में उसका इंडेक्स को पुश कर दूगा कि भाई इस इंडेक्स में पुश अंडर स्कोर बैक आई इंडेक्स में मुझे मैक्स एलेमेंट दि तो अगर ये if size जो है वो मेरा greater than equal to k निकला है इसका मतलब अभी मुझे valid number of maximum element का count देख चुका है है ना तो मुझे बस कुछ नहीं करना है मुझे बस ये देखना है कि last कौन सा index को मैं उठाऊँ सो दाट मुझे एक ऐसा सबरे मिल जाए एक ऐसा विंडो मिल जाए जिसमें maximum account greater than equal to k हो है ना तो max indices size minus k वाले को उठाएंगे last maximum यहाँ पर आया था उस वाले maximum index को उठाएंगे और result में आड़ कर देंगे प्लस इस उक्वल टू लास्ट आई वला इनका इंडेक्स प्लस वन इत्ते पॉसबल सबरेद और आड़ हो जाएंगे लास्ट में रिटरन कुछ नहीं करना result कर देना ठीक है यह चीद समझ में आ चुका हो आपको अच्छे से समीट करके देखते है विशुट बी अबल